नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे aspirant civil engineer YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। आज के सेशन में बात करने जा रहे हैं infrastructure से रिलेटेड। गंगोत्री यमुनोत्री रेल परियोजना में बनेगी देश की सबसे लंबी सुरंग। इस सुरंग की लंबाई होगी लगभग सत्रह किलोमीटर। तो चलिए आप विस्तार से बात करते हैं। रेल विकास निगम लिमिटेड ने गंगोत्री और यमुनोत्री धाम को रेल लाइन से जोड़ने की योजना बनाई है। इसके लिए कई बार सर्वे और टेक्निकल डिस्कशन के बाद एक सौ इक्कीस दशमलव सात छः किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन के लिए सिंगल ट्रैक के लिए तीस हज़ार करोड़ की final DPR railway board Delhi को भेज दिया गया है। एक सौ इक्कीस दशमलव सेवन सिक्स किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन में से सत्तर परसेंट रेलवे ट्रैक टनल्स के अंदर होगा। गंगोत्री और यमुनोत्री धाम को रेल लाइन से जोड़ने के लिए देश की सबसे लंबी रेल सुरंग का निर्माण होगा। जाजल और मरोड़ के बीच बनने वाली सुरंग की लंबाई सत्रह किलोमीटर होगी। दोस्तों, अभी तक देश की सबसे लंबी रेल सुरंग जम्मू एवं कश्मीर राज्य में उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक परियोजना में बारह दशमलव सात पाँच आठ किलोमीटर की है। गंगोत्री और यमुनोत्री रेल परियोजना की कुल लंबाई एक सौ इक्कीस दशमलव सेवन सिक्स किलोमीटर के सफ़र में रेल डोईवाला से बाईस पुलों और बाईस सुरंगों से गुजरेगी। इस दौरान दस स्टेशन भी होंगे, जिसमें दो लूप लाइन स्टेशन मा, मातली व बड़कोट में बनेंगे। लूप लाइन स्टेशन पर इंजन परिवर्तन आदि की सुविधाएँ होती है, इसलिए लूप लूप लाइन स्टेशन इसमें दो होंगे। इस रेल लाइन में देश की सबसे लंबी रेल सुरंग के निर्माण की योजना बनाई गई है। यह टिहरी जनपद के जाजल और मरोड़ के बीच सुरंग बनाई जाएगी। इसके कौन कौन से स्टेशन होंगे? डोईवाला, भानियावाला, रानी पोखरी, जाजल, मरोड़, कंठी सोंड, सरोट, चिन्यालीसोंठ, डूडा, मातली, नंदगांव बड़कोट में स्टेशन होंगे। गंगोत्री के लिए मातली स्टेशन, मातली अंतिम और यमुनोत्री के लिए नंदगांव बड़कोट अंतिम स्टेशन होंगे। नंदगांव और बड़कोट, नंदगांव बड़कोट व मातली लूप लाइन स्टेशन होंगे। लूप लाइन स्टेशन पर इंजन के चेंज करने की फैसिलिटी इत्यादि सुविधाएँ होती हैं।